भारत का एक राज्य राजस्थान जिसका नाम आते ही आखों के सामने सेहगणों और हजारों धारमी गिस्तनों की सबी उभराती है आप सबने अपनी जिन्दगी में बहुत से मंदिरों में कई भगवानों की पूजा की होगी लेकिन साइध ही आपने कभी किसी मंदिर में बाइक की पूजा की नमस्कार दोस्तों, मैं जगन सिंग अपने चैनल में फिर से आपका स्वागत करता हूँ और आप सबसे निवेदन है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें ये है ओम बनना का इस्तान, जिसे कई लोग बुलेट बाबा मंदिर के नाम से भी पुकारते हैं ये बुलेट बाबा का मंदिर जोदपूर से 50 किलोमेटर दूर जोदपूर पाली हाईवे पर चोटिरा गाउं के समीब इस्तित हैं यहाँ पर एक पेड के नीचे बने चबूतरे पर ओम बना की बड़ीशी फोटो लगी हुई है इसके सामने ही अखंड जोद चलती रहती है पेड से कुछ दूरी पर ही बुलेट बाइक खड़ी है इस रूट से गुजरने वाला हर वाहन चालक यहाँ पर सीष जुका कर ही आगे बढ़ता है तो आईए अब जानते हैं ओम बना की कहानी के बारे में कि आखिर क्यों इस जगे पर बुलेट की बुजा की जाती है ओम बना का पूरा नाम ओम सिंग राठोड है जो की पाली सहर के पास सी इस्तिर चोटिरा गाउं के ठाकुर जोग सिंग जी राठोड के पूत्तर थे ओम बना का 1988 में अपनी बुलेट बाइक से जाते वक्त इसी स्थान पर इसी पेड से टकरा कर निदन हो गया इस्थाने लोगों के लुसार इस स्थान पर हर रोज कोई न कोई वाहन दुरगणना का सिकार हो जाया करता जिस पेड के पास ओम बना की दुरगणना हुई उसी जगह पर सेंगडो वहन दुरगणना का सिकार हुए थी यह रहस्य ही बना रहता था कई लोग दुरगणना के सिकार बन अपनी जान तक अवा चुके थे ओम्बना की दुर्गणना में मर्त्यू के बाद पुलिस ने अपनी कारवाही के धेट उनकी मोटर साइंकल को थाने लाकर बंग कर दिया लेकिन दूसरे ही दिन सुबह ही थाने से मोटर साइंकल गायब देखकर पुलिस कर्मी हैरान हो गए आखिर तलास करने पर मोटर साइंकल वही दुर्गणना इस्तल पर ही पाई गई पुलिस कर्मी दुबारा मोटर साइंकल थाने ले आए लेकिन हर बाद सुबह मोटर साइंकल थाने से रात के समय गायब हो दुर्गणना इस्तल पर अपने आप होचाती आखिर पुलिस कर्मियों वे ओम बना की पिता ने ओम बना की मर्द आत्मा की यही इच्छा समझ कर उस मोटर साइकल को उसी पेड़ के पास छाया बना कर रख दिया इस अनोखे जमतकार के बाद रात्री में वहन चालकों को ओम बना अकसर वहनों को दुरगटना से बचाने की उपाय करते वे चालकों को रात्री में दुरगटना से सावधान करते दिखाई देने लगे वे उस दुर्गणना संभावित जगे तक पहुंचने वाले वाहन को जबरदस्ती रोक देते या फिर धिरे कर देते ताकि उनकी तरह कोई और वाहनचालक ऐस समय मोद का सिकार में बने उसके बाद आज तक वहाँ दुबारा कोई दूसरी दुर्गणना नहीं कुई और बने के बाद भी उनकी आत्मा द्वारा यस तरह का नेक काम करते देखे जाने पर वाहनचालको वे स्थानी लोगों में उनके परती सरधा बढ़ती गई इसी सरथा का नतीजा है कि ओम बना के इस स्थान पर हर वक्त उनकी पूजा अर्चना करने वालों की भीड लगी रहती है दूर दूर से लोग इस स्थान पर आकर सरथा परकट करते हैं वे उनकी मोटर साइकल से मन्त मागते हैं अगर आपको ये जानकर ये अच्छी लगी हूँ तो अपनी राय जरूर दें धन्यवाद